बाद दोस्तों तो मैं बात कर रहा हूं रिजियो स्लेक्टिव रिएक्षंस ओफ नेफ्ट लिन्स और रिजियो स्लेक्टिविटी क्या होती है इस पर एक से अफरेट वीडियो है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुए आप वहाँ से देख सकते हैं की रिजियो स्लेक्टिविटी क्या होती है किमोस्फ पर ऐक्टिविटी क्या होती है तो इस पर CSIR.net में एक दो बार कोशन पूचा गया है कि नेफ्तलीन की रिजियो स्लेक्टिविटी बे तो दो देखिए नेफ्तलीन क्या है 10Pi electron system है aromatic है 2, 6, 6, 8 और 100 compound के अंदर total 10 carbon है अब इस में से only 8 carbon ऐसे है जहां हम क्या कर सकते है nucleophilic substitution reaction शो कर सकते है देखिए यह जो 2 carbon junction के carbon है इनके उपर कोई hydrogen atom इनके उपर कोई hydrogen atom है नहीं है जिसकी वज़े से हम यह substitution reaction है शो नहीं कर सकते है तो only 10 में से 8 carbon ऐसे हैं हम substitution reaction शो कर सकते है तो उन 8 carbon में से वो 8 carbon दो टाइप के है alpha और beta तो देखिए जो यह junction वाले carbon है उसके जो एडजेशन फर्स्ट carbon है next उसको क्या बोलते है alpha carbon और उसके जो second next है उसको beta carbon तो देखिए electrophilic substitution reaction अगर irreversible हो जैसे हम benzene के अंदर देखते है electrophilic substitution reaction nitration, alkylation, acylation वगेरा वो क्या होती है irreversible होती है backwards step उनमें नहीं होता तो हम क्या करते है nucleophilic substitution reaction अगर irreversible हो को nucleophile electrophilic substitution कोई कर रहे है और वो irreversible है तो क्या बनता है alpha position पे लगेगा electrophile substitution reaction और अगर यह ऐसे करते है तो यह यह आँ beta position पे तो देखिए अगर irreversible reaction है तो जो alpha site पे जो substitution होता है वो क्या होता है favorable होता है और beta unfavorable होता है तो जो product बनता है वो alpha के according बनता है ना कि beta के according तो देखिए दोप्तों अगर reaction reason क्या है इसका कि जो favorable है वो alpha position alpha site पे फेवर करता है इसका reason यह है कि जो हम quantum chemistry में पढ़ते हैं कि wave functions of orbitals तो वह क्या है कि highest molecular orbital है जो वो उसका largest coefficient date है first alpha site वाले carbon का क्या होता है अधिक होता है largest coefficient होता है होमो का दूसरा जो main आप प्रेक्टिकली देख सकते हो यहां long linear delocalization हीन है resulting carbocatines तो जैसे यह मालो naphthalene लिया उस पे electrophilic substitution करवाया alpha site पे तो यह double bond जब break होगा तो यहां क्या होगा electrophile attach होगा और यह साथ वाले carbon पे क्या generate होगा carbocatine तो अब इस carbocatine का देखिए delocalization अगर ऐसे करवाया जाए carbocatine के लिए electron का delocalization है अगर ऐसे हो तो देखिए यह linear chain में long linear chain में delocalization हो रहा है और यहां क्या generate होगा carbocatine ठीक है और फ़र जब next step में यह electron यह h positive निकलेगा तो यह electron यह और यह double bond फिर यह और दुबारा हमें क्या मिल जाएगा नेसलीन के alpha side पे electrophile लग जाएगा जब हम बिटा के बात करते हैं कि हम बिटा पे अगर electrophilic substitution करवाएं तो हमें carbocatine alpha side पे मिलेगा अब देखिए इसको अगर इस double bond को यह जनरेट करें डिस्प्लेस करें और इसको यह करें तो देखिए यहाँ दो ही case हुए है जिसमें electron का क्या हुआ है delocalization और दूसरा में इसे कर सकते हैं कि अगर इस double bond को यहाँ conjugation में दें और इसको यहाँ और फिर इसको यहाँ तो देखिए यहाँ कार्बो कटाइन तो जनरेट होगा बाकि जो क्या कह सकते हैं कि यह जो long linear chain के थूँ delocalization कार्बो कटाइन का नहीं हो रहा जैसे यहाँ देखिए long chain first carbon first bond ऐसे delocalize फिर ऐसे फिर ऐसे मनलो एक linear long chain में हो रहा है यहाँ दो step हो सकते हैं अलग अलग कटाइन delocalize ज़रूर है बोथ ring में carbon कटाइन क्या है कटाइन यहाँ से yard generate होगा जब यह positive bond angle क्या होगा displace होगा बट क्या है कि यह long no long linear chain of error is possible बीटा में इसा possible है नहीं होता है फिर यहाँ H positive निकलेगा तो हमें क्या मिलेगा बीटा side पे तो जब reaction reversible हो तो हमें alpha position पे substitution मिलता है reaction at beta position less favorable यह reaction is irreversible अब बात करते हैं reaction अगर क्या हो reversible हो reversible जब reaction होगी तो हम product alpha बने का या बीटा वो किस पे डिपेंड करता है temperature पे temperature के condition पर देखिया जैसे बंजीन में sulfonation reaction करते है बंजीन पे sulfonation reaction करते है तो वो reaction irreversible reaction होती है आपने देखा होगा जैसे हम बंजीन के उपर H2SO4 concentrated H2SO4 डालते है तो हमें HSO3 यह reversible reaction होती है तो देखिया जब reversible reaction होगी तो अगर हम naphthalene पे H2SO4 को 160 degree temperature पे डालते है और एक 10 degree Celsius temperature पे करवाते है तो जो low temperature पे होता है वो बनता है alpha product alpha और जो high temperature पे करवाते है तो बनता है beta देखिया high temperature पे करवाने का मतलब है कि thermodynamic product है high temperature वाला क्या है thermodynamic product है जो कि है तो stable क्या है thermodynamic stable product है stable क्यों बोल रहे है कि जएखिये जो मैंने hydrogen लिखा हो है red से इनके बीच gap या दूरी ज़्यादा होने के विज़े से जो बलकी group है cellophonic उनके बीच repulsion क्या होगा कम और यहाँ क्या होगा repulsion ज़्यादा तो यह कै kinetic product है हो तो जल्दी जाएगा reaction ज़ी जएगा तो एट हाई temperature क्या बनता है बीटा site पे substitution होता है और यह low temperature क्या होता है alpha site पे तो देखिये यहन क्या है temperature increase करेंगे तो 8 है बिटा साइट पे और टमप्रेचर लेस होगा तो अलफा साइट पे लेस टमप्रेचर वाले को क्या बोलते हैं काइनेटिक प्रोड़क्ट अब देखिए जो इस पर कोस्टन पुछा गया है दिसमबर 2017 में काइनेटिक प्रोड़क्ट फॉर्मिन फॉलॉइंग रियक्शन आपको ओएच ग्रूप लगा के दिया हुआ है बेंजीन के उपर नेफ्लीन के उपर और कंसेंट्रेटिड एस्ट्रोफ और मतलब सल्फोनेशन रियक्शन होगी होगी कहां देखिए ओएच देखिए जब बे पेरा पे इनक्रीज हो जाती है जिसकी वजह से सब्स्ट्ट्शुशन रियक्शन का होती है और्थोर अरे पेरा पे अगर इलेक्ट्रोण विड्ड्रोइंग ग्रूप और तो मेटा पेस्ट्ट्ट्विशन होता है अब यहां देखिए ओच ग्रूब लगा होगा है जो कि क और मेटा पोजिशन यह वाली और फिर जो पेरा पोजिशन है वो यह वाली तो पेरा पोजिशन पर सब्सुटुशन हो नहीं सकता जंक्शन वाला कार्बन है तो अब देखिए जो यहां जो क्या दिया हुए काइनेटिक प्रोड़क्ट दिया हुए तो मतलब अल्फा साइट पर ही sulphonation होगा काइणेटिक प्रोड़क मतलब low temperature पर तो alpha side एक तो यहाँ है और एक है यहाँ है तो अब यहाँ alpha side है तो अब product देखिये यहाँ जो बना हुआ है वो beta पर बना हुआ है तो इसको क्या करोगए cancel out जो sulphonation लगा हुआ है cyclophonic group वह बीटा position पे है या जो लगा हुआ हुआ है वह alpha group पे ये मे भी हो सकता है हम फृदर चेक करेंगे आगंगे वाले 2 option और तो यहां देखिए ये काँ है alpha और ये beta position पे है तो ये भी cancel करोगे ya 주는 kita नहीं बनेगा kinetics product आप देखिया याँ भी alpha position पे है यहाँ alpha position पे जो इसका ortho position है उस पे electron density ज़्यादा होगी और meta position पे बट ये क्या लगा हुआ इसके ortho और para पे electron density ज़्यादा होगी बट ये जो sulfonik group लगा हुआ ये क्या है इसके meta position पे तो meta position पे electro substitution शो नहीं करता है electron releasing group के case में सिरफ कहा होता है औरतों के case में तो ये वाला option भी क्या होजाएगा cancel तो option क्या होगा fourth thank you so much if you like this video please subscribe my channel